जय हिंद फ्रेंड्स, आज हम लोग जो real numbers पढ़ रहे थे उसके अगले टॉपिक की ओर चलेंगे। अभी तक हमने क्या देखा था, नंबर सिस्टम देख लिया था। नंबर सिस्टम्स में हमने क्या देखा था कि कौन-कौन सी नंबर्स होती हैं। पहला हमने पढ़ा था नेचुरल नंबर, जिसको बोलते हैं प्राकृतिक संख्याएं। फिर हमने देखा था इंटीजर्स, पूर्णांक जिसे कहते हैं। फिर हमने देखा था होल नंबर्स, पूर्ण संख्याएं जिसे कहते हैं। फिर हमने क्या देखा था कि परिमेय संख्याएं और अपरिमेय संख्याएं, इन सबको जब मिला देते हैं तो बनता है हमारा वास्तविक संख्याएं, real number. Real numbers में हमने दो प्रमेय देखनी थी। पहली प्रमेय ये थी कि यूक्लिड की divisible theorem, ठीक, उस वो क्या बताती है कि अगर एक संख्या को दूसरी संख्या से भाग किया जाए तो जो शेषफल होता है वो हमेशा भाजक से, जिससे हम भाग दे रहे हैं, उससे हमेशा छोटा होगा, ठीक। और ये हमने एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से समझ लिया था। उस थ्योरम का यूज हमने बताया था कि उस थ्योरम का यूज कहाँ करते हैं, तो यूज करते हैं कहाँ पर, एच सी एफ मतलब महत्तम समापवर्तक निकालने के लिए। और दूसरा यूज कहाँ करते थे कि डिविजिबल रूल, विभाज्यता के नियम बनाने के लिए हम उस थ्योरम का इस्तेमाल करते हैं। अब जो नेक्स्ट टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं वो ये है कि दूसरी थ्योरम जो है वो है Fundamental Theorem of Arithmetic, मतलब अंक गणित की मूलभूत प्रमेय, वो हमें देखना है आज। तो नेक्स्ट लेक्चर हम स्टार्ट कर रहे हैं Fundamental Theorem of Arithmetics. अंक गणित की, Arithmetic का मतलब अंक गणित, अंक गणित की मूलभूत प्रमेय। मूलभूत वर्ड से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि ये बेसिक्स हैं, इसके बिना आगे काम नहीं चलना, तो ये चीज़ें ध्यान में रखनी है आपको। देखिए ये थ्योरम क्या कहती है, ये थ्योरम ये कहती है कि कोई भी भाज्य संख्या, भाज्य संख्या को इंग्लिश में बोलते हैं कंपोजिट नंबर। कोई भी भाज्य संख्या को अभाज्य संख्या के गुणनफल के रूप में लिखा जा सकता है।
किसी भी कंपोजिट नंबर को अभाज्य संख्या मतलब प्राइम नंबर, गुणनफल का मतलब फैक्टर्स मल्टीप्लायर में, ठीक, के रूप में लिखा जा सकता है। इसमें दो चीजें आपको ध्यान में रखनी है जो हम आगे स्टेटमेंट में यूज करेंगे। पहली चीज आपको ये ध्यान रखनी है, अगर मैं ये लिख रहा हूँ टू इंटू फोर, तो मैं इसको ये भी लिख सकता हूँ फोर इंटू टू, लिख सकता हूँ नहीं लिख सकता हूँ? बिल्कुल लिख सकता हूँ। आप दो को चार से गुणा कीजिए या चार को दो से गुणा कीजिए, आपका जो गुणनफल आएगा, जो मल्टीप्लिकेशन का रिजल्ट आएगा एट, वो हमेशा क्या रहेगा? सेम रहेगा। रहेगा नहीं रहेगा? तो ये कह रहा है कि किसी भी कंपोजिट नंबर को, भाज्य संख्या को अभाज्य संख्या के मल्टीप्लायर में लिखा जाता है, फैक्टर्स में। ये जो लिखा जाता है ये अद्वितीय होता है। अद्वितीय का मतलब समझ रहे हैं कि केवल और केवल एक ही हो सकता है, एक से ज्यादा नहीं हो सकता, पहली चीज। और दूसरी चीज कि चाहे प्राइम अभाज्य संख्याओं का क्रम कुछ भी हो, चाहे दो पहले आए या चार बाद में, या चार पहले आए दो बाद में, मतलब नंबर्स का आर्डर कुछ भी हो सकता है, ये उस पर डिपेंड नहीं करता, लेकिन जो फैक्टर होगा, गुणनफल होगा, वो हमेशा अद्वितीय होगा। ठीक, अद्वितीय मतलब यूनिक। इसका मैं एग्जाम्पल आपको बताए दे रहा हूं। तो यहां पर दो चीजें ध्यान रखना है, एक तो अभाज्य संख्या के रूप में उसको मल्टीप्लाई करना है और दूसरा वो फैक्टर हमेशा यूनिक होगा। ठीक, मतलब उसको आप कभी भी उस एक आंसर के अलावा दूसरा आंसर उसका नहीं हो सकता। इसका अद्वितीय का मतलब ये होता है, अद्वितीय का मतलब केवल और केवल एक। ठीक, तो सभी का जो भी क्वेश्चन आएगा उसका सभी का आंसर एक ही निकलेगा। ठीक है, वर्ल्ड में जहां भी वो क्वेश्चन पूछा गया होगा या जहां भी पूछा जाएगा, सभी बालकों का, सभी एग्जामिनर्स का, सभी प्रोफेसर्स का, सभी लेक्चरर्स का एक आंसर क्या होगा? एक होगा। ठीक, चलिए मैं देख लेता हूं इसके एग्जाम्पल। सपोज लिखा है 528, ठीक, पर ये तो भाज्य संख्या ही है। आप इसको जब यहाँ पर 8 है तो हम पहले इसको 2 से भाग करके देखते हैं। अगर मैं 2 से इसको भाग करूंगा तो क्या आएगा? दो सौ चौंसठ। आप ऐसे भाग करके भी देख सकते हैं, ठीक है, अलग अलग। हमने ऐसे भाग कर लिया, फिर दो से भाग कर ही दें, भाग कीजिए, कितना आया? दो एक कम वो दो दूना चार, दो छंग बारह, दो सौ चौंसठ आया। अब इस दो सौ चौंसठ को फिर से भाग कीजिए दो से, कितना आया? दो एक कम दो, छः, दो त्याई छः, चार, फिर एक सौ बत्तीस को। यही चीज़ हम यहाँ पर कर रहे हैं, डायरेक्ट भाग कर रहे हैं, तो दो एक कम दो, दो त्याई छः, दो दूना, फिर दो से भाग कीजिए तो दो छक्के बारह, दो छक्के बारह, फिर दो से अब नहीं जाएगा वो कटेगा तो तीन से ग्यारह, लास्ट में ग्यारह ही बचा। ग्यारह किससे वो भाग कर सकते हैं? केवल और केवल ग्यारह से। अब इनको सबको मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो पाँच सौ अट्ठाईस को क्या लिख सकते हैं? टू, दो का कितनी बार मल्टीप्लिकेशन है? एक दो तीन चार, फिर आया तीन और फिर आया ग्यारह। आप इसी को क्या लिख सकते हैं? टू की पावर, टू की पावर कितनी है ये? कितने दो हैं यहाँ पर? चार। यहाँ पर लिख दीजिए टू की power four into three into eleven. हमारी ये जो मूलभूत प्रमेय है गणित, अंक गणित की, वो यही कहती है कि किसी भी कंपोजिट नंबर को प्राइम नंबर्स के फैक्टर में आप लिख सकते हैं। ये देखिए, ये प्राइम नंबर्स हैं। प्राइम नंबर का मतलब जो केवल और केवल अपने से या एक से विभाजित हो, बाकी किसी से नहीं। तो तो एक प्राइम नंबर है। क्यों? क्योंकि ये किससे विभाजित हो सकती है? या तो एक से या खुद से। तीन, तीन क्या है? प्राइम नंबर। ये किससे विभाजित हो सकती है? या तो एक से या तीन से, स्वयं से। तो ऐसी संख्याएँ, यहाँ पर प्राइम नंबर्स या अभाज्य संख्याओं की डेफिनेशन लिख लीजिए। अभाज्य संख्याएँ, इसकी डेफिनेशन क्या है?
जो संख्याएँ स्वयं से या एक से विभाजित हों, केवल और केवल। इंग्लिश में इसको लिख लीजिए, numbers which are divisible by one और सेल्फ, केवल एक से या स्वयं से विभाजित हों। ठीक है, ऐसी संख्याओं को क्या बोलते हैं? प्राइम नंबर। तो मूलभूत प्रमेय जो अंक गणित की है वो यही कहती है कि किसी भी कंपोजिट नंबर को, किसी भी भाज्य संख्या को आप अभाज्य संख्याओं के गुणनफल के रूप में, फैक्टर के रूप में लिख सकते हैं। और दो कंडीशन वहां पर बताए थे, पहला कि इनका क्रम क्या है ये इस पर डिपेंड नहीं करेगा। आप इसको ये भी लिख सकते हैं three into eleven into two की पावर फोर, आप इसको ये भी लिख सकते हैं थ्री इंटू टू की पावर फोर इंटू इलेवन, कुछ भी लिख दीजिए, ये इनके क्रम पर डिपेंड नहीं करेगा, क्रम कैसा भी हो। और दूसरा क्या बोला था कि इनका ये फैक्टर यूनिक होगा, इसको और किसी रूप में आप नहीं लिख सकते। आप लिख कर देख लीजिए, आप चाहें कि यहाँ पर पाँच ला दें, नहीं ला सकते, चाहें कि सात ला दें, नहीं ला सकते। आप करके देख लीजिए, किसी भी नंबर्स को, दुनिया में जितनी भी संख्याएं हैं उस संख्या को हमेशा प्राइम फैक्टर या अभाज्य संख्याओं के फैक्टर के रूप में लिखा जाएगा। जो जिस तरीके से लिखा जाएगा उसका तरीका कुछ भी हो सकता है, मतलब उनका क्रम संख्याओं का कुछ भी हो सकता है, कोई भी संख्या पहले आ सकती है, लेकिन जो उनका, जो वहां पर नंबर्स आ रही हैं प्राइम नंबर्स, वो हमेशा क्या होंगी, यूनिक होंगी, कभी भी दूसरी प्राइम नंबर यहाँ पर नहीं आ सकती, इनको लिखने का कोई दूसरा तरीका नहीं हो सकता। ठीक है, बात समझ में आ गई? कहीं कोई दिक्कत हो तो बताइए। ठीक, इसका यूज हम कहाँ करते हैं वो यूज देख लीजिए। एप्लीकेशन, पहला एप्लीकेशन ये है कि इसका यूज हम एलसीएम एंड एचसीएफ, मतलब लघुत्तम समापवर्तक, एलसीएम का मतलब लीस्ट कॉमन फैक्टर, एंड लघुत्तम समापवर्तक और महत्तम समापवर्तक निकालने के लिए, फाइंड आउट करने के लिए हम इसका यूज करते हैं। ठीक, दूसरा, ये जानने के लिए इसका इस्तेमाल ये जानने के लिए भी करते हैं कि which digit is possible in right most place of number. अगर कोई नंबर है five three five two zero, तो इसके right most digit, right most digit मतलब दाहिने साइड, या इसी को हिंदी में कहते हैं इकाई का अंक। तो संख्या के इकाई के अंक में कौन सी संख्या आएगी ये फाइंड आउट करने के लिए भी हम इस इसका इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, अब वो कैसे करते हैं वो अभी आपको बता देते हैं। ठीक, तो इसके न्यूमेरिकल कर लेते हैं। आपकी पहली एक्सरसाइज है वो, ठीक, वन पॉइंट वन, तो उसका हम न्यूमेरिकल स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन ये है कि express each number as a product of its prime factor, मतलब हर एक संख्या को जो ये लिखी गई हैं उनके अभाज्य गुणनखंड में, अभाज्य गुणनखंड में आप लिखिए। एक यहाँ पर शायद मैंने गुणनफल लिख दिया था तो उसको गुणनखंड लिख लीजिए, गुणनफल, गुणनफल नहीं, ये यहाँ पर गुणनखंड कर लीजिए, गुणनखंड के रूप में लिखा जा सकता है। ठीक, अभाज्य गुणनखंड के रूप में आपको लिखना है। तो निकालने का तरीका वही है जो अभी आपको बताए हैं। यहाँ पर अगर ज़ीरो है लास्ट में तो ये संख्या हमेशा दो से डिवाइड होगी ही होगी। दो से सबसे पहले डिवाइड करते हैं। तो 140 को दो से डिवाइड कीजिए, कितना आया? सत्तर। फिर दो से डिवाइड कीजिए, दो त्याई छः, एक बचा, एक यहाँ पर आया, दो पंचे दस। दो से अब डिवाइड नहीं होगा क्योंकि पाँच है तो फिर किससे डिवाइड होगा? पाँच से डिवाइड हो जाएगा, पाँच सत्ते पैंतीस। तो इसको क्या लिखा जा सकता है? Two into two into five into seven. आप मल्टीप्लाई करके देख लेंगे, यही आ जाएगा। तो इसको क्या लिखा जा सकता है? टू की power two five into seven. Five एक बार है तो आप यहाँ पर फाइव की पावर एक भी लिख सकते हैं, सेवन की पावर एक भी लिख सकते हैं। ये भी आप सही लिख सकते हैं, सही माना जाएगा। अगर यहाँ पर वन नहीं भी लिखते हैं तब भी आपका काम चलेगा। तो इसको हमने इस तरीके से रिप्रेजेंट कर दिया। कहीं कोई दिक्कत हो तो बताइएगा, ठीक। 156 को 156 को अलग से देख लीजिए। सिक्स है इकाई के अंक में, राइट मोस्ट प्लेस में सिक्स है, तो आप इसको क्या कर दीजिए, दो से डिवाइड कर दीजिए। तो दो सत्ते चौदह, एक पंद्रह, दो आठ सोलह, फिर दो से दो त्याई छः, दो नौ अट्ठारह, तीन से अब आगे डिवाइड नहीं हो सकता, तो ये क्या हो जाएगा, two into two into three into thirteen. ठीक, तो उसको क्या लिखा जा सकता है, टू की power two into three into thirteen, ये आपका आंसर है। नाइन्टी सिक्स को क्या लिख सकते हैं, नाइन्टी सिक्स को अलग से करके देख लीजिए, दो नौ आठ, दो चौके आठ, दो आठ सोलह। क्रॉस चेक भी करते रहिए, इसको इसको मल्टीप्लाई करेंगे यही आएगा। फिर दो से कीजिए, दो दूना चार, दो चौके आठ, फिर दो से दो एक कम दो, दो दूना चार, दो छंग बारह, दो त्याई छः, ये मल्टीप्लाई हो जाएगा। एक दो तीन चार पाँच, तीन चार पाँच, फिर थ्री। इसको मल्टीप्लाई करके भी चेक कर सकते हैं, नाइन्टी सिक्स आएगा। दो कितनी बार है, पाँच बार, तो टू की power five into three eight two five, Three eight two five, last last में फाइव है तो फाइव से डिवाइड कर दीजिए। पाँच सते पैंतीस, तीन अड़तीस, पाँच छक्के तीस, दो बत्तीस, पाँच पचा पच्चीस, फिर पाँच पाँच एक कम पाँच, दो सात, छब्बीस हो गया, पाँच पचा पच्चीस, एक छब्बीस, पाँच तीन पंद्रह। फिर किससे कटेगा ये? तीन से, तीन पचे पंद्रह, तीन एक कम तीन, फिर तीन से, तीन एक कम तीन, दो पाँच, तीन सत्ते इक्कीस, यही आ जाएगा। तो ये कितना हो गया? Five five three three seventeen. क्या लिखेंगे? फाइव की पावर टू, थ्री की पावर टू इंटू सेवेंटीन। पाँच हज़ार पाँच को पाँच से, फिर किससे कटेगा ये? नौ से हो सकता है, तीन से, तीन त्रिका नौ, एक दस, तीन त्रिका नौ, नहीं हो सकता। और किससे हो सकता है? ग्यारह से हो सकता है। ग्यारह नवा निन्यानवे, एक, ग्यारह एक कम ग्यारह, ठीक है। फिर सात से हो सकता है, तेरह। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? फाइव सेवन इलेवन थर्टीन। आप ये तो नहीं सोच रहे हैं फाइव के बाद इलेवन वहाँ पर आना चाहिए, मैंने बता रखा है क्रम कोई भी हो उससे मतलब नहीं है, ठीक। सेवन फोर टू नाइन, चीज़ें बहुत आसान हैं, इसके लिए आपको पहाड़ा याद होना चाहिए, टेबल जो है वो याद होनी चाहिए। तीन से देखिए, तीन से होता है, तीन दूना छः, एक सात, तीन चौके बारह, तीन सते इक्कीस, नहीं होगा। सात से, दो से तो नहीं हो सकता ये क्योंकि लास्ट में नौ है। सात से, सात से भी नहीं हो सकता, सात एकम सात, सात छंग बयालीस और फिर ये नौ बच जाएगा। नौ से नौ आठ बहत्तर, दो, नौ दूनी अट्ठारह, फिर उनचास बच जाएगा, नहीं हो सकता। फिर ग्यारह से, ग्यारह छक्के छाछठ, छाछठ और फिर है आठ, ग्यारह सते सतहत्तर, पाँच, ग्यारह से भी नहीं हो सकता। तेरह से, तेरह पचे पैंसठ, पैंसठ और फिर नौ, तेरह सते इक्यानवे, सत्रह से, सत्रह ते इक्यावन, सत्रह चौके अड़सठ, छः, सत्रह तीन इक्यावन, सत्रह से हो सकता।
सत्रह ते इक्यावन, सत्रह चौको अड़सठ अड़सठ और छः, चौहत्तर, बासठ हो गया, सत्रह ते इक्यावन, ग्यारह, सत्रह सत्ते एक सौ ठीक, आप इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए तो देखिए यही आ जाएगा। तीन सौ सैंतीस है ये लिखा। फिर किससे? इस सात से भी नहीं होता, नौ से इक्कीस, बयालीस, एक तिरालीस नहीं। फिर और किससे हो सकता है? ग्यारह से हो सकता है, ग्यारह तन, ग्यारह तई तैंतीस, दस तिरालीस, सत्रह से होगा उन्नीस उन्नीस दूना अड़तीस, उन्नीस से हो सकता है, उन्नीस दूना अड़तीस, पाँच, उन्नीस सत्तावन, और फिर बचा तेईस। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? सत्रह, उन्नीस, तेईस। चार सौ चार का क्या हो जाएगा? चार सौ चार का निकालिए। दो, फिर दो, फिर एक सौ एक को क्या लिखेंगे? छक्का एक सौ दो। एक सौ एक का है कोई फैक्टर? नौ, सात, नहीं, ग्यारह ग्यारह वन नवा निन्यानवे। तो ये हो जाएगा टू वन ज़ीरो। ठीक तो हर एक नंबर्स को हमने क्या कर दिया? उनके अभाज्य गुणनखंड में लिख दिया। ठीक, अब अभाज्य गुणनखंड का हमने क्या पढ़ा था कि इनका यूज़ कहाँ करना है। ठीक तो आज के लिए आप इतना ही देखिए।
इनकी प्रैक्टिस कीजिए। जो आपके मन में नंबर्स आए, कोई भी नंबर ले लीजिए रैंडम, और उनको आप इसमें व्यक्त करने की कोशिश कीजिए, रिप्रेजेंट करने की कोशिश कीजिए। कहीं आप कुछ दिक्कत हो तो फिर पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। अच्छे से खूब पढ़ाई कीजिए, कहीं कोई डाउट हो तो पूछिए, ठीक है। खूब मेहनत कीजिए। धन्यवाद।